Hello friends, welcome to back my YouTube channel Row To Success में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे R S M S S B यानी कि Rajasthan staff selection board Jaipur recruitment 2022 के ऑनलाइन एप्लीकेशन के बारे में। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका R S M S S B की तरफ से आपके यहाँ पर न्यू नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके जो ऑनलाइन आवेदन है आप किस तरह से इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड की तरफ से आपका यहाँ पर जेई यानी कि जूनियर इंजीनियरिंग का आपका यहाँ पर रिक्रूटमेंट रखा गया है। तो अगर आप एलिजिबल हो और आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाएंगे। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप उस लिंक पर क्लिक करके आपका जो आवेदन है आप उसे फिलअप कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा YouTube channel Row To Success को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, सो फ्रेंड्स अभी सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हो, अब बात कर लेते हैं इसकी इंपॉर्टेंट डेट की। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपके जो ऑनलाइन आवेदन है 21 जनवरी 2022 से स्टार्ट हो चुके हैं और आपकी अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो आपकी 19 फरवरी 2022 तक आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और आपका जो भी फीस होगा आप उसको 19 फरवरी 2022 तक आप उसे फिलअप कर पाएंगे। बात कर लेते हैं इसकी एप्लीकेशन फीस की, तो जनरल, ओबीसी और क्रीमी लेयर और अदर स्टेट के लिए आपको यहाँ पर साढ़े चार सौ रुपये फॉर्म फीस पे करनी होगी और नॉन क्रीमी लेयर यानी कि ओबीसी के लिए आपको यहाँ पर साढ़े तीन सौ रुपये फॉर्म फीस पे करनी है। एस सी एस टी के लिए आपको यहाँ पर डेढ़ सौ रुपये फॉर्म फीस पे करनी होगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं। बात कर लेते हैं इसकी जॉब लोकेशन की, तो आपका यहाँ पर जो जॉब है वो राजस्थान के लिए इन्वाइट किया गया है। बात करें इसकी एज लिमिट की, तो आपका जो एज है आपका यहाँ पर एक जनवरी दो हज़ार तेईस तक कंप्लीट होना चाहिए, जिसमें आपका मिनिमम एज एटीन ईयर रखा गया है और मैक्सिमम आपका यहाँ पर फोर्टीन ईयर रखा गया है। तो इस तरह से जो भी आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है आप उसको अच्छे से रीड आउट करेंगे। बात करें इसकी नंबर ऑफ पोस्ट की, तो यहाँ पर आपका जो नंबर ऑफ पोस्ट है आपका एक हज़ार बानवे पोस्ट इन्वाइट किया गया है। तो इस तरह से यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर राजस्थान सिंगल साइन ऑन यानी कि आपका एस एस ओ I D आपको ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आपका लॉगिन I D और आपका पासवर्ड एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको लॉगिन करना होगा। जब आप यहाँ पर आप लॉगिन कर जाओगे तो इस तरह का आपको डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको जो है रिक्रूटमेंट वाला पोर्शन आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप उसको सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आप देख पाएंगे रिक्रूटमेंट पोर्टल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको इस तरह का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपका जो भी माई एप्लीकेशन है उसमें जो भी आपने फॉर्म फिलअप किया है आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको थर्ड ऑप्शन मिल जाता है ऑन गोइंग रिक्रूटमेंट का। तो यहाँ पर आप नीचे आएंगे और आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा डायरेक्ट रिक्रूटमेंट ऑफ जेन। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अप्लाई का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पर आप अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी पोस्ट है आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं आप उसको सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अप्लाई करने के लिए आपका जो भी बेसिक डिटेल है आपको यहाँ पर फिलअप करना है। तो सबसे पहले जो भी आपका नेम है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद अपना जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर आपका अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। देन उसके बाद अपना फादर नेम आपको एंटर करना है, अपना मदर नेम आपको एंटर करना है। देन यहाँ पर आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। इस तरह से यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी टोटल एज है आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपका जो भी कैटेगरी है आप उसको सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका कैटेगरी है आप उसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों अगर आप यहाँ पर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से आते हो तो यहाँ पर आपको येस नो सेलेक्ट करना है।
देन यहाँ पर आपका जो भी स्पेशल कैटेगरी है आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप इनमें से आते हो तो आप उसको सेलेक्ट करेंगे, नहीं है तो आपको यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल सेलेक्ट करना है। देन यहाँ पर आपका जो भी रिलीजन है आप उसको सेलेक्ट करेंगे, आपका जो भी रिलीजन है आप उसको मेंशन करेंगे। यहाँ पर आपका जो मैरिटल स्टेटस है आप उसको सेलेक्ट करेंगे, आप मैरिड है अनमेरिड है उन कंडीशन में आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप मैरिड करते हो तो जो भी आपका यहाँ पर स्पाउस नेम है वो आपको देना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो ऑप्शन है ये आपका मैरिड कैंडिडेट के लिए रहेगा, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर आपको टाइप करना होगा, तो यहाँ पर आपका ये डिसेबल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपका जो भी चाइल्ड का नंबर है आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। तो यहाँ पर अगर आप अनमेरिड हो तो यहाँ पर आपको जीरो जीरो सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। देन यहाँ पर आपका जो भी ईमेल आईडी है आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा। देन यहाँ पर आपको कहा गया कि अगर आप यहाँ पर राजस्थान के अनुसूचित क्षेत्र से आते हैं तो यहाँ पर आपको येस नो सेलेक्ट करना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस है उसकी डिटेल आपको देनी है, तो आपका जो भी एड्रेस है आप उसकी एंट्री करेंगे। एंट्री करने के बाद जो भी आपका स्टेट है आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है आप उसको मेंशन करेंगे। यहाँ पर आपका जो भी सिटी या विलेज का नेम है वो आपको यहाँ पर देना है। तो इस तरह से स्टेप बाय स्टेप इस फॉर्म के लिए आपको अप्लाई करना है। और उसके बाद आपका जो भी पिन कोड है वो आपको देना होगा। अगर आपके पास फ़ोन नंबर है तो वो आप दे सकते हैं, नहीं आप इसको ब्लैंक छोड़ देंगे। और उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है और आने के बाद अगर आपका परमानेंट एड्रेस और आपका यहाँ पर कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस सेम है, यहाँ पर आपको सेम पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरह का पॉपअप ओपन हो जाता है। अगर आपका मोबाइल नंबर और आपका जो भी ईमेल एड्रेस है अगर आपने करेक्ट फिलअप किया है तो यहाँ पर आपको कंफर्म करना है, तो यहाँ पर आपको येस पर क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो पर्सनल डिटेल है वो आपको फिलअप करना होगा। तो सबसे पहले आपका जो भी डोमिसाइल डिटेल है आप उसको एंटर करेंगे। तो यहाँ पर आपका जो भी नेशनलिटी है आप उसको इंडियन सेलेक्ट करेंगे और आपका जो भी होम स्टेट है आप उसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी होम डिस्ट्रिक्ट है आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपका जो भी होम ब्लॉक है आप उसको एंटर करेंगे। इस तरह से आपको टाइप करना है। देन यहाँ पर आपका जो भी तहसील या सिटी का नेम है वो आपको यहाँ पर चूज़ करना है। इस तरह से आपको टाइप करना है और आपका जो भी विलेज है आप उसको सेलेक्ट करेंगे। इस तरह से आपको सेलेक्ट करना है। और सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों अगर आप यहाँ पर अदर कंट्री से बिलोंग करते हो, यानी कि आप अदर कंट्री से आते हो और आप यहाँ पर इंडिया में सेलेक्ट हुए हो तो आपको यहाँ पर येस नो सेलेक्ट करना है। अगर आप येस करते हो तो जो भी आपके यहाँ पर कंट्री था उसका नेम आपको चूज़ करना है। यहाँ पर आता है आपका स्पेशल कैटेगरी, तो अगर आप एक्स सर्विस में हैं तो यहाँ पर आपको येस नो सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे कहा गया कि अगर आप यहाँ पर स्पोर्ट पर्सन है तो यहाँ पर आपको येस नो सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप एनसीसी कैडेट है तो यहाँ पर आपको येस नो सेलेक्ट करना है। तो इस तरह से यहाँ पर आपको टाइप करना होगा। अगर आप करते हो तो जो भी आपकी डिटेल है आपको फिलअप करनी होगी। यहाँ पर आपसे कहा गया कि अगर आप भूतपूर्व कैदी हो तो आपको यहाँ पर येस नो सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे कहा गया कि अगर आप राजस्थान के गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो यहाँ पर आपको येस नो सेलेक्ट करना है। इस तरह से सारी डिटेल आपको एंटर करनी है। अगर आपकी पारिवारिक आय ढाई लाख से कम है तो यहाँ पर आपको येस नो सेलेक्ट करना है। इस तरह से यहाँ पर आपकी सारी डिटेल आपको एंटर करनी है। एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
उसके बाद यहाँ पर आता है आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो जो भी आपका यहाँ पर एजुकेशन क्राइटेरिया है आप उसको फिलअप करेंगे। तो सबसे पहले आप इस चेक बॉक्स को डिक्लेयर करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है और आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी सेकेंडरी का जो आपका एजुकेशन है उसकी डिटेल आपको देनी है। तो यहाँ पर आपका जो भी टेंथ का सब्जेक्ट है वो आपको देना है। तो यहाँ पर आप जनरल सब्जेक्ट या फिर ओल्ड सब्जेक्ट की एंट्री करेंगे। उसके बाद आपका टेंथ का जो भी बोर्ड या फिर यूनिवर्सिटी का नेम है, स्कूल का नेम है या इंस्टीट्यूट का नेम है वो आपको देना है। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, एंटर कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो भी टेंथ का रोल नंबर है वो आपको देना है और आपका जो भी टेंथ का पासिंग है आप उसको सेलेक्ट करेंगे। आपके टेंथ में सी जी पी मार्क्स थे या फिर ग्रेड या फिर परसेंटेज, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपका जो भी टेंथ का पासिंग ईयर है आप उसको चूज़ करेंगे। इस तरह से आपको टाइप करना है और आपका यहाँ पर जो भी टेंथ का परसेंटेज है आप उसकी एंट्री करेंगे। और इसी तरह आपको यहाँ पर जो है ट्वेल्थ की डिटेल देनी है। तो सबसे पहले आपका सब्जेक्ट ग्रुप आपको देना है। तो यहाँ पर आपका ट्वेल्थ में कौन सा सब्जेक्ट है आप उसकी एंट्री कर सकते हैं। उसके बाद आपका जो भी ट्वेल्थ का बोर्ड या फिर यूनिवर्सिटी का नेम है वो आपको यहाँ पर देना है। आपका ट्वेल्थ का रोल नंबर देना है और आपका जो भी रिजल्ट टाइप है आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपके ट्वेल्थ में कौन से यहाँ पर मार्क्स थे आप उसकी एंट्री करेंगे। उसके बाद अपना ट्वेल्थ का जो पासिंग ईयर है आप उसको चूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद आपका जो भी ट्वेल्थ का टोटल परसेंटेज है आप उसकी एंट्री करेंगे। एंट्री करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपकी जो भी डिग्री है यानी कि आपकी जो भी civil engineering की जो डिग्री है आप उसको एंट्री करेंगे। इसी तरह से फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी जो भी civil engineering की जो डिग्री है उसके डिटेल आपको देनी होगी। तो सबसे पहले आपका यहाँ पर जो भी सब्जेक्ट है आपका सब्जेक्ट का नेम आपको देना है और आपका जो भी यूनिवर्सिटी का नेम है वो आपको देना है और आपका जो भी इंजीनियरिंग का जो रोल नंबर है वो आपको फिलअप करना है। आपका रिजल्ट टाइप आपको सेलेक्ट करना है। इस तरह से यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको रिजल्ट अवेटेड एंड आपको अपेयरिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो अगर आपके यहाँ पर civil engineering अपेयरिंग है तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे कहा गया कि किसी भी बोर्ड या फिर लोक सेवा आयोग द्वारा अगर आपको एग्जाम देने से मना किया गया है तो उसकी डिटेल आप दे सकते हैं येस या नो में। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है और आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको मिल जाता है आपका फोटो एंड सिग्नेचर का ऑप्शन। तो यहाँ पर आपके जो भी फोटो एंड सिग्नेचर है आप उसको अपलोड करेंगे। तो सबसे पहले जो भी आपका latest colour passport size photograph है आप उसको अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर आपका जो फाइल का साइज है पचास के बी से सौ के बी के अंदर आपको अपलोड करना है। फाइल का टाइप आपको जे पी जी फॉर्मेट में अपलोड करना है। तो यहाँ पर आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करना है और जो भी आपका फोटोग्राफ है आप उसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपका जो भी सिग्नेचर है वो हिंदी में आपको अपलोड करना है। तो आपका यहाँ पर जो भी सिग्नेचर है वो बीस से पचास के बी के अंदर आपको अपलोड करना है। और उसके बाद जो भी आपका सेकंड सिग्नेचर है आप उसको अपलोड करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो है अपडेट प्रोफाइल का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पर आपका जो भी प्रोफाइल है अगर आपने पहले से आवेदन कर रखा है तो उसको अपडेट करने के बाद जो भी आपका फोटो सिग्नेचर है वो आपका यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। तो दोस्तों उसको फिलअप करने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है बॉडी मार्क। तो अगर आपकी बॉडी पर कहीं पर भी कोई निशान है, कोई बर्न का निशान या फिर कोई तिल का निशान है तो उसकी डिटेल आप दे सकते हैं। नहीं तो यहाँ पर आपको नो मार्क की एंट्री करनी है और उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे आपके सामने ये जो एप्लीकेशन का प्रीव्यू है ये आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब आपके यहाँ पर जो भी बेसिक इन्फॉर्मेशन है आप उसको चेकआउट कर सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है। फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नीचे आने के बाद यहाँ पर आपका जो भी डिक्लेरेशन है आप उसको I agree करेंगे। इसको डिक्लेरेशन करने के बाद यहाँ पर आपको जो है फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको डिस्क्लेमर को I agree करना है। देन यहाँ पर आपको फाइनल सबमिट पर फिर से क्लिक करना है। अब आपका यहाँ पर जो पेमेंट वाला ऑप्शन है वो आपका यहाँ पर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपसे कहा गया कि जो भी आपका विंडो है आप उसको रिफ्रेश नहीं करेंगे, आपको उसको क्लोज नहीं करना है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। तो उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो ट्रांजैक्शन वाला ऑप्शन है ये आपका यहाँ पर ओपन हो जाएगा। जो भी आपका पोस्ट है आप उसे चेकआउट कर सकते हैं, जो भी आपके डिटेल है आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर आपका जो भी एप्लीकेशन फ़ीस होगा आप उसे वॉच कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है और आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका पेमेंट आपको करना है। तो यहाँ पर आपको पे फीस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको फिर से ओके पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर कहा गया कि जो भी आपका यहाँ पर ब्राउज़र है आपको रिफ्रेश नहीं करना है, ना ही आपको जो है क्लोज करना है। तो यहाँ पर आपको केयरफुली ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो पेमेंट वाला ऑप्शन है वो आपका यहाँ पर रिडायरेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर आपका जो भी पेमेंट है आप उसे करेंगे तो जो भी आपका यहाँ पर बैंक में अकाउंट है उसकी डिटेल आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। तो अगर अपना पेमेंट आप नेट बैंकिंग के माध्यम से करना चाहते हैं या अग्रेटर के माध्यम से करना चाहते हैं आप उसको सेलेक्ट करेंगे। और सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपका जो भी बैंक है आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी अमाउंट होगा आप उसे रीड आउट कर सकते हैं। देन यहाँ पर आपको पे नाउ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो ये आपका यहाँ पर जो पेमेंट वाला ऑप्शन है ये आपका यहाँ पर जो है गेटवे वाला ऑप्शन ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलता है, कार्ड का और नेट बैंकिंग का। तो यहाँ पर आपको कार्ड पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो भी कार्ड का डिटेल है वो आपको फिलअप करना है। तो जो भी आपका कार्ड पर नेम है वो आपको देना है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो भी कार्ड नंबर है वो आपको एंटर करना है। आपका मंथ और ईयर आपको सेलेक्ट करना है। जो भी आपका यहाँ पर कार्ड का जो सिक्योरिटी कोड होता है यानी कि आपका जो सीवी कोड है आपको यहाँ पर मेंशन करना है। आपका मोबाइल नंबर और आपका जो भी ईमेल एड्रेस है आपको यहाँ पर फिलअप करना है। देन यहाँ पर आपको पे पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो भी पेमेंट होगा आप उसे फिलअप कर पाएंगे। उसके बाद जो भी आपका फाइनल सबमिट है आप उसको करने के बाद जो भी आपका प्रिंट आउट है आप उसे निकाल पाएंगे। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पर आपका जो जूनियर इंजीनियरिंग का जो फॉर्म है आप इसे फिलअप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने कंप्लीट डिटेल में बात की। सो फ्रेंड्स आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया है। दोस्तों वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिए। सो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।